आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे वेट वारीशन ओफ कैप्सूल तो सबसे पहले देखते हैं कैप्सूल क्या है कैप्सूल और सॉलिडोस फॉर्म इन विश्टार ड्रग सबस्तांस एंग्रोज इन वाटर सॉल्यूबल शेल और एंग्रोलप जो कैप्सूल रहते हैं वो सॉलिडोस फॉर्म रहती है जिसमें की जो ड्रग सबस्तांस है उसे एंग्रोज किया जाता है वाटर सॉल्यूबल शेल या फिर अण्वलप में तो नैक्स देखते हैं इसका वेट वारीशन क्यों किया जाता है क्या इसका परफ़र है weight variation of capsule ensure that proper amount of drug distributed in each capsule जो weight variation procedure है वो ensure करता है drug के proper distribution को in each capsule तो next देखते हैं किस तरह से इसका procedure आता है तो देखे सबसे पहले हम क्या करेंगे इसमें भी हम tablet की तरह ही 20 capsules का weight लेंगे जब 20 capsules को जो आप total weight लोगे उसके बाद आप individually weight करोगे 20 capsules को और उसका जो इंडिविजूल weight फांड आउट करोगे और उसके बाद आप calculate करोगे उसके average weight को छीक है जब आप 20 capsules का weight ले लिया 20 capsules का weight लेने के बाद जो आपके बस 20 capsules का total weight आता है उसको divided about 20 करके आपका average weight आप find out करोगे average weight find out करने के बाद individual weight को compare करोगे average weight के साथ और जो individual weight रहेगा of capsule should be within the limit of average weight और उसके बाद हम क्या करेंगे जो भी आपके capsule की जो filling रहती है उसे हम remove करेंगे remove the net content of each capsule कैपसूल के जो filling को आप remove करने के बाद क्या करोगे weigh empty shell individually आप जो है capsule shells रहेगी उन्हें आप individually weigh करोगे ठीके उनका individually weigh करने के बाद आप उसके जो है उसकी भी mean value calculate करोगे और find out करोगे net weight of capsule ठीके net weight of sorry net weight of content individually by using the formula net weight या फिर जिसे कहेंगे हम average fill उसे किस तर से calculate किया जाएगा उसे किया किया जाएगा average weight minus जो आपका रहेगा empty capsule shell weight ठीके उससे आपके पास average fill आजाएगी capsule के तो next time देखते है इसकी क्या limits रहती है limit जो है capsule की weight variation की जो रहेगी as per IP जो limits रहेगी वो देखिए अगर आपके पास capsule का weight जो है 300 mg से कम है ठीक है तो आपके जो उसमें standard deviation apply होगी वो होगी plus minus 10% की अगर आपके पास capsule का जो average weight है वो 300 mg और उससे जादा है तो आपके पास जो standard deviation उसकी apply होगी plus minus 7.5% की रहेगी तो ये थी मेरी आज की वीडियो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चानल को subscribe कीजिएगा like कीजिएगा हो सके तो share कीजिएगा thank you